फिल्म मेकिंग में रूल ऑफ थर्ड क्या होता है, किस तरह से इसको इंप्लीमेंट किया जाता है, यही सब बताने वाला हूं आज के फिल्मी फंडे में। Hello friends, welcome to Filmy Funday, Joinfilms Academy, practical film school. मैं हूं आपका अपना Virendra Rathore और आप देख रहे हैं बॉलीवुड का Google Joinfilms YouTube channel. आज का वीडियो फिल्म मेकर्स के लिए, डायरेक्टर्स के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट है और अगर आप दूसरे भी प्रोफेशन में जाना चाहते हैं तो फिल्मों को जितनी बारीकी से आप जान जाएंगे, उनकी विधाओं को, उनके क्रिएटिव पार्ट को, उनके टेक्निकल पार्ट को, उतना आपके लिए ईजी हो जाएगा, उतना ज़्यादा आप कॉन्फिडेंस से भरपूर हो जाएंगे। तो पहले मैंने सोचा था, जब मैंने कैमरा एंगल्स पे और डिफरेंट टेक्निकल वीडियोस बनाए थे, थंबनेल शेयर कर रहा हूँ, उनको जरूर देखिएगा, बहुत सीखने का मौका मिलेगा आपको। तो मैंने सोचा कंपोजिशन पे मैं एक पूरा का पूरा वीडियो बनाऊंगा, लेकिन बाद में ख्याल आया कि इससे बहुत ज़्यादा चीज़ें एक साथ हो जाएंगी तो कंफ्यूजन हो सकता है। तो अब कंपोजिशन पे पूरी की पूरी वीडियो ना बनाकर एक सीरीज बनाई जाएगी, यानी कि एक वीडियो में कंपोजिशन रूल के बारे में बताऊंगा, जिससे कि आप आसानी से डिटेल में समझ सकें। आज मैं बात करने वाला हूं कंपोजिशन में रूल ऑफ थर्ड की। Rule of thirds फिल्मों, फोटोग्राफी, पेंटिंग्स और विजुअल आर्ट में फ्रेम कंपोज करने का एक तरीका है। यह एक तरह से डायरेक्टिव प्रिंसिपल है। सबसे पहले समझते हैं कि रूल ऑफ थर्ड होता क्या है। यदि आप स्क्रीन पर दो वर्टिकल और दो हॉरिजॉन्टल लाइन खींचेंगे तो पूरी स्क्रीन नौ बराबर पार्ट्स में डिवाइड हो जाएगी और इनमें तीन सेगमेंट बन जाएंगे। जैसा कि आप अभी स्क्रीन पर देख रहे हैं, तो इसमें आप ये चार डॉट्स देख रहे होंगे। यदि आप इनमें से किन्हीं दो डॉट्स पर अपना सब्जेक्ट रखेंगे तो ये रूल ऑफ थर्ड कहलाएगा। आप सब्जेक्ट को लेफ्ट या राइट साइड भी रख सकते हैं और ऊपर या नीचे भी रख सकते हैं। इन डॉट्स को हॉट स्पॉट भी कहा जाता है। तो सबसे बड़ा सवाल जो आपके मन में आ रहा होगा कि हम ऐसा क्यों करें, आखिर ऐसा फ्रेम बनाने से क्या होगा? तो इसके बारे में ज्यादा बताने से पहले अपना ही एक उदाहरण देता हूं। अभी आप जो फ्रेमिंग देख रहे हैं वो रूल ऑफ थर्ड को फॉलो कर रही है। मेरी जो फ्रेमिंग है वह इसी हिसाब से देखिए, मैं फ्रेम के राइट साइड में हूं और लेफ्ट साइड में बैकग्राउंड में आप ये यूट्यूब प्ले बटन और दूसरी चीजें देख रहे हैं। ये खाली स्पेस को टेक्निकल भाषा में नेगेटिव स्पेस कहते हैं। तो इसमें सब्जेक्ट के साथ एटमॉस्फेयर, एनवायरनमेंट भी विजुअल है। तो ये जो फ्रेम आप देख रहे हैं, कहीं ना कहीं ये फ्रेम इंटरेक्टिव लग रहा होगा क्योंकि आप मुझसे और इस एटमॉस्फेयर से जुड़ गए। आगे और डिटेल में बताने से पहले आपको एक और बात बता दूं जो हिस्ट्री से जुड़ी हुई है कि रूल ऑफ थर्ड ऐसा नहीं कि जब से सिनेमा या विजुअल मीडियम आया तब से चला रहा है, ये बहुत पहले से चला रहा है, उससे भी पहले से ही पुराने जो पेंटर्स पेंटिंग करते थे उसमें भी ये लॉ चलता था, क्योंकि पुराने जो पेंटर थे उन्होंने ही इसकी खोज की थी। साइंस और ह्यूमन टेक्नोलॉजी के हिसाब से सब्जेक्ट को फ्रेम में मिडिल से हटाकर यदि लेफ्ट या राइट या फिर ऊपर या नीचे रखते हैं तो वह हमारी आंखों को इंटरेस्टिंग और इंटरेक्टिव लगता है। इसलिए पेंटर अपनी पेंटिंग्स में इस रूल के हिसाब से फ्रेमिंग करते हैं। इसके बाद ये रूल फिल्मों और दूसरे विजुअल मीडियम्स में भी यूज किया जाने लगा। अब मैं कुछ वीडियो और फोटो का उदाहरण देकर इस रूल को आपको अच्छे से समझाऊंगा, लेकिन उससे पहले आपको एक बात जान लेना बहुत जरूरी है। Rule of thirds कोई कंपलसरी रूल नहीं है, बल्कि आपके लिए ये बस एक गाइडलाइन की तरह काम करता है। आप इसे ब्रेक भी कर सकते हैं, लेकिन उसके लिए आपके पास वाजिब वजह होनी चाहिए। जैसे मैंने अभी कहा कि मेरे वीडियो में अभी जो फ्रेमिंग आप देख रहे हैं यह रूल ऑफ थर्ड को फॉलो कर रही है और एक इंटरेक्टिव फ्रेमिंग है।
यानी ऐसा फील हो रहा है कि हम आपस में बातचीत कर रहे हैं, एक दूसरे से इंटरेक्ट कर रहे हैं। लेकिन इंटरैक्टिव कन्वर्सेशन की जगह यदि कोई लेक्चर की क्लास होगी तो मेरी फ्रेमिंग इस तरह से ना होकर सेंटर में होती, यानी सब्जेक्ट मिडल में होता, क्योंकि तब वहाँ पर सब्जेक्ट इंपॉर्टेंट है, ना कि पूरी सराउंडिंग या एनवायरनमेंट। उम्मीद है आप बहुत अच्छे से समझ गए होंगे कि मैं क्या कह रहा हूँ। अब कुछ और उदाहरण लेते हैं जिससे आप रूल ऑफ थर्ड को अच्छे से समझ सकें। अब आप इस इमेज को देखिए, इसमें सब्जेक्ट सेंटर में है, लेकिन अगर सब्जेक्ट सेंटर में ना होकर लेफ्ट में होता तो देखिए ये फ्रेम हमें और अच्छा लगता, जैसा कि आप सामने से देख पा रहे हैं। इसके अलावा एक और फोटो देखते हैं, इसकी फ्रेमिंग कुछ ऐसे रखेंगे तो ये तस्वीर और अच्छी नजर आएगी। अब यहां पर जहां वन थर्ड पोजीशन में आसमान या जमीन किसी को भी रख सकते हैं, ये डिपेंड करता है कि किस तरह का एनवायरनमेंट है और आप क्या कैप्चर करना चाहते हैं। अगर आप क्लोज शॉट लेना चाहते हैं या पोर्ट्रेट फोटो लेना चाहते हैं तब इस रूल को कैसे इंप्लीमेंट करें। तो ऐसी सिचुएशन में सब्जेक्ट की एक आंख को हॉट स्पॉट डॉट्स पर होना चाहिए, क्योंकि हम शूट करते वक्त आंखों पर फोकस करते हैं। जब हम सब्जेक्ट की आंख हॉट स्पॉट डॉट्स पर रखेंगे तो दर्शक जब भी उसे देखेगा उसका पहला फोकस हॉट स्पॉट पर जाएगा, यानी कि सब्जेक्ट की आंखों पर, और दर्शक को वह इंटरेक्टिव लगेगा। इसके साथ ही कुछ फिल्मों के शॉट्स देखिए। ये पहला सीन देखिए, इसमें framing rule of third के हिसाब से की गई है। सब्जेक्ट को लेफ्ट साइड में रखा गया है और बैकग्राउंड में दूसरी चीजें नजर आ रही हैं। तो हम जब इन सीन को देखते हैं तो हमारा पहला फोकस हॉट स्पॉट डॉट्स की तरफ जाता है, यानी सब्जेक्ट की तरफ जाता है। और जब पूरे एनवायरनमेंट के साथ इसे देखते हैं तो ये हमें बहुत ही एंगेजिंग लगता है, रोचक लगता है। तो रूल ऑफ थर्ड साइंस और साइकोलॉजी पर आधारित है, लेकिन ये कोई कंपलसरी रूल नहीं है और ऐसा भी नहीं है कि आप सब्जेक्ट को लेफ्ट या राइट साइड रखेंगे तो ही आपका सीन या फोटो बहुत अच्छा आएगा। ये सब बैकग्राउंड, फोरग्राउंड और लाइटिंग पर भी डिपेंड करता है। जैसे कि मेरी ही फ्रेमिंग में यदि बैकग्राउंड में जो नेगेटिव स्पेस है, यानी ये यूट्यूब प्ले बटन और दूसरी चीज़ें ना होती तो रूल ऑफ थर्ड के बाद भी यह फ्रेमिंग बोरिंग और अनअट्रैक्टिव लगती। अब आप लोग अगर रूल ऑफ थर्ड को समझ गए हैं तो ये भी समझ लेते हैं कि आप इस रूल के साथ कैसे शूट करें। तो नॉर्मल तरीके से शूट करते वक्त सब्जेक्ट को डॉट्स पर रखना मुश्किल है, लेकिन आजकल टेक्नोलॉजी ने ये बहुत आसान कर दिया है। आजकल हर कैमरा में कंपोजिशन लाइन का ऑप्शन होता है। आप कैमरा की सेटिंग में जाकर ऑन कर लीजिए, आपकी कैमरा स्क्रीन पर कंपोजिशन लाइन और डॉट्स नज़र आने लगेंगे। इसके अलावा मोबाइल कैमरा में भी आजकल ये ऑप्शन मिलने लगा है। तो ये सब जानने के बाद, सीखने के बाद आप ये करिए कि आप ऐसा करिए, इसकी प्रैक्टिस कीजिए। आप रूल ऑफ थर्ड के हिसाब से अपने मोबाइल से या कैमरे से एक सीन शूट करें या एक फ्रेम शूट करें और एक में रूल ऑफ थर्ड को फॉलो ना करें। फिर दोनों सीन को कंपेयर करके देखें कि आपको कौन सा बेटर लग रहा है। और जो भी बेटर लगे मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा, ताकि मुझे समझ में आ सके कि आपने इस वीडियो से क्या सीखा।
इस तरह के जो टेक्निकल वीडियो होते हैं जो कि नॉर्मली यूट्यूब पे अवेलेबल नहीं होते हैं, ना ही इसके बारे में बात होती है। मैं इसके बारे में बात इसलिए करना चाहता हूं कि मैं चाहता हूं कि अच्छे अच्छे टेक्नीशियंस, अच्छे अच्छे क्रिएटिव लोग भी फिल्म इंडस्ट्री में आएँ, जो कि कैमरा डिपार्टमेंट में जाएं या फिल्म मेकिंग में जाएं। तो अगर आप भी ज्वाइन करना चाहते हैं, कुछ समझना चाहते हैं, गाइडेंस चाहते हैं, तो बॉलीवुड का हेल्पलाइन नंबर आपके स्क्रीन पर है, उस पर कॉल करके आप कभी भी गाइडेंस ले सकते हैं। आपको ये वीडियो कैसा लगा मुझे ज़रूर बताइएगा, और किस तरह के टेक्निकल वीडियो देखना चाहते हैं वो भी कमेंट करके बताइएगा। वीडियो को हमेशा की तरह लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा, ताकि सारी की सारी नॉलेज जो बॉलीवुड से भरी हुई है वो सब तक पहुंच पाए। अगले वीडियो में फिर से मिलेंगे, तब तक के लिए देखते रहिए, सीखते रहिए, जमे रहिए। All the very best. Join films में और भी बहुत सारे वीडियो अवेलेबल हैं जिनसे कि आपको प्रॉपर प्रोफेशनल गाइडेंस मिलेगी। भले ही आप एक्टर बनना चाहते हो, राइटर बनना चाहते हो, फिल्म मेकर बनना चाहते हो, सिंगर बनना चाहते हो, आपको हर तरह के इस पर वीडियो मिलेंगे। भले वो फेक ऑडिशंस पे हो कि ऑडिशन कैसे देने चाहिए, इस पर भी डिटेल वीडियो अवेलेबल है।
I can, I will join films someday. मन में है विश्वास, पूरा है विश्वास, हम करेंगे JoinFilms एक दिन।